हेलो दोस्तों, Madhya Pradesh public service commission ने अभी हाल ही में नोटिफिकेशन जारी किया है। तो इससे हमारी आगे आने वाली वैकेंसी यानी 2019 का जो मेंस है और 2020 का जो प्रीलिम्स होने वाला है, तो इससे लगता है कि हाँ ये टाइम पर होगी। अब यहाँ पर देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जारी किया है। अब हम देखते हैं इसमें आगे कि नोटिफिकेशन में और क्या-क्या लिखा है। तो, तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने आयुष विभाग के लिए, है ना, ठीक है, आयुष विभाग के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया। अब यहाँ पर देख सकते हो ये पच्चीस नौ बीस यानी ये जो नोटिफिकेशन आया है ये आज ही आया है और इसकी जो ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख है ये सात ग्यारह यानी सात नवंबर तक है। और आयोग कार्यालय में अभिलेख सहित आवेदन यानी आप ऑफलाइन इसकी जो लास्ट डेट है वो सोलह नवंबर तक है, है ना। अब हम देखते हैं इसमें आगे और क्या-क्या लिखा है। और देखिए यहाँ पर रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन, जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है, है ना। और इसमें आगे देखते हैं कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। और देखिए आप यहाँ पर, यहाँ पर सारे पोस्ट वगैरह देख सकते हो कि अनरिजर्व में कितने हैं, एससी में कितने हैं, एसटी में कितने हैं और ओबीसी में कितने हैं, है ना, ठीक है। तो ये पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप इससे यहाँ पीडीएफ में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप देखें यहाँ पद का नाम, यहाँ पद का नाम दिया है व्याख्याता आयुष, यानी विभिन्न विषय, यानी इसमें अलग-अलग विषय के लिए अलग-अलग पोस्ट आई है। इसमें यहाँ पे आप वेतनमान देख सकते हो, ठीक है। बाकी पीडीएफ में डाल ही दूंगा तो आप इसमें देख सकते हो। अब इसमें देखिए शैक्षणिक अर्हता क्या मांगी गई। इसमें शैक्षणिक अर्हता संबंधित विषय में एमडी की उपाधि यानी एमडी की डिग्री मांगी गई है। इसमें यहाँ पर मैंने हाईलाइट किया गया है, तो संस्कृत का पर्याप्त ज्ञान अपेक्षित है। अब इसमें हम आगे देखते हैं और क्या-क्या दिया है। बाकी पीडीएफ आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए इक्कीस, इसमें आयु सीमा क्या है, इक्कीस वर्ष से चालीस वर्ष दी गई है, ठीक है। और इसमें चयन, इसमें कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, इसमें केवल साक्षात्कार यानी आपके इंटरव्यू के माध्यम से आपका चयन किया जाएगा। तो आप यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हो आप, यानी एक पद के लिए बारह उम्मीदवार, यानी एक पद के लिए बारह उम्मीदवार का चयन, मतलब बारह उम्मीदवार को बुलाया जाएगा। फिर यहाँ से आप दे सकते हो दो से तीन पद के लिए चौबीस, और इसी ए, मतलब ए, जितने भी पोस्ट है उसके दुगने आपको बुलाया जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो यह पूर्णांक सौ का होगा, जितना भी आपका जो इंटरव्यू रहेगा वो सौ पूर्णांक का रहेगा। और यहाँ पर इकतालीस परसेंट तथा मध्य प्रदेश के मूल निवासी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी, ओबीसी श्रेणी के इकतीस, इकतीस परसेंट न्यूनतम अनुत्तीर्ण, उत्तीर्ण होंगे, है ना। इसमें बता दिया गया है कि कितने लोग इसमें उत्तीर्ण होंगे, ठीक है। तो ये आपको ये जो पूरी डिटेल थी, तो देखिए इससे हम मतलब क्या समझ सकते हैं, जो हमारा दो हज़ार उन्नीस का, दो हज़ार उन्नीस का जो मेंस बाकी है ना, ठीक है, जो हमारा मेंस बाकी है, तो ये, ये भी होने की संभावना है, यानी संभावना लग रही है। और उसके बाद जो दो हज़ार बीस का जो प्री एग्ज़ाम है है ना, तो वो भी होने की संभावना है। तो आगे देखते हैं आगे और क्या क्या न्यूज़ आती है, तो इससे आप तैयारी करते रहिए अच्छे।